Hello everyone, welcome to GATE Academy. My name is Deepraj Chandrakar, HOD of Mechanical Engineering. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कशन करने वाला हूं जो आपके पास Previous Year Question Bank है GATE ACADEMY का, मैकेनिकल का, उसको किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपके कोर्स के अलोंग आपको मिला है तो बहुत अच्छी बात, नहीं मिला तो आपको परचेस करना चाहिए, ठीक है ना। मेरे हिसाब से Previous Year Question Bank रहेगा तो आपको एक अच्छा कवरेज मिलता है। ये सभी स्टूडेंट के लिए है कि आपके पास एक Previous Year Question Bank होना जरूरी है, है ना। अ, जब Previous Year Questions आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके के क्वेश्चंस एक्चुअली पूछे जाते हैं। आप कोर्स तो पढ़ रहे हैं, आप कोर्स पढ़े हैं, बिल्कुल आपने कोर्स पढ़ा है, उसमें एक फैकल्टी एक्सप्लेन भी किया है कि किस तरीके के सवाल आते हैं, अपने वर्कबुक के भी क्वेश्चंस कराए हैं, लेकिन यस ओवरऑल कवरेज के लिए आप जब देखेंगे Previous Year Question में, क्योंकि इस पे हम बहुत सारे क्वेश्चंस डाल रखे हैं। अगर मैं बात करूं, है ना, आज के वीडियो में, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं how to utilize Previous Year Question Bank. So इस पे अगर मैं बात करूं किस तरीके से आपको यूटिलाइज करना है, है ना, आपके टेबल में मैकेनिकल इंजीनियरिंग के Previous Year के क्वेश्चंस बैंक होने चाहिए, साथ के साथ एप्टी का Question Bank होना चाहिए और मैथमेटिक्स का Question Bank होना चाहिए। Question bank means Previous Year questions है और उसके साथ सॉल्यूशन है, और हम किस फॉर्मेट में दिए हैं आपको उसके बारे में मैं डिस्कशन करूंगा। साथ के साथ आपको कब यूज करना चाहिए, कैसे यूज करना चाहिए, उसके बारे में मैं बताऊंगा। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि सर अगर मैं कोई सब्जेक्ट पढ़ रहा हूं, है ना, जैसे फॉर एग्जांपल मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग की अगर मैं बात करूं, आपने थ्योरी ऑफ मशीन पढ़ा, थ्योरी ऑफ मशीन पढ़ा, वर्कबुक के भी क्वेश्चंस लगा लिए सर, आपने जो बताया था सारे क्वेश्चंस हम लगा लिए हैं। अब यहां से मैं Previous Year Question को कैसे लगाऊं? सो, आपके वर्कबुक में बहुत सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर रहे होंगे, है ना, रहते ही हैं, ठीक है। सो, आप ऑलरेडी उस पर बात कर चुके हैं, उस पर डिस्कशन हो चुका है, वो बना लिए हैं। जब Previous Year Question Bank आप देखेंगे पलट के, सो आपको और भी क्वेश्चंस दिखेंगे अपार्ट फ्रॉम द वर्कबुक। सो वो सारे सवाल आप लगा लीजिए। जब पढ़ रहा है ना, जैसे कि चैप्टर वन पढ़ लिया मैं थ्योरी ऑफ मशीन में, फॉर एग्जांपल मैं सिंपल मैकेनिज्म पढ़ लिया, सिंपल मैकेनिज्म में कौन कौन से क्वेश्चंस है सर, वो प्रीवियस ईयर के लगा लिया। वेलोसिटी एक्सेलरेशन पढ़ लिया, उसके जो क्वेश्चंस है Previous Year Question बुक में वो मैंने लगा लिया, ठीक है ना। वर्कबुक लगाने के बाद आपको Previous Year Question लगाना चाहिए। एक स्ट्रेटजी ये हो सकता है। दूसरा ये हो सकता है कि फॉर एग्जांपल आप थ्योरी ऑफ मशीन पूरा खत्म किए, वर्कबुक पूरा लगा लिए और उसके बाद जस्ट एंड करने के बाद वर्कबुक एंड कर लिया, मैं पूरा लगा लिया, उसके बाद रिवीजन किया। रिवीजन करते समय आपको शॉर्ट नोट्स अगर तैयार करना है तो शॉर्ट नोट्स तैयार कर लीजिए, साथ के साथ आपको Previous Year Question लगाना चाहिए। सो थ्योरी ऑफ मशीन का एक साथ आप लगा लोगे तो एक से डेढ़ दिन आप देने वाले हो उसमें पूरा क्वेश्चन को। सो आपको फिर से क्या हो जाएगा, रिवीजन भी हो जाएगा और साथ के साथ और भी क्वेश्चन का आइडिया लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस पे अगर मैं बात करूं आपसे, किस तरीके की चीजें होने वाली है, आपको हमारा बुक क्यों सिलेक्ट करना है। मतलब एक स्टूडेंट अगर हमारा कोर्स पढ़ रहा है तो मैं तो चाहूँगा ही कि हमारा बुक सिलेक्ट करो, लेकिन इस पे और क्या-क्या चीजें हैं कि एक स्टूडेंट के लिए मैं कह रहा हूं कि यही बुक आपका है, सिलेक्ट करो। GATE ACADEMY का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको क्यों सेलेक्ट करना चाहिए, सो उसके रीजंस है डियर। अगर मैं बात करूं तो देखिए, इस पे आपका जो सॉल्यूशन है वो 1987 से 2020 तक, आज जो वीडियो बना रहा हूं, आज का दिन है ना जनवरी है ना, आपका जनवरी 2021 है। सो ऑब्वियसली हमारे पास जो अभी पेपर नहीं हुआ है, GATE exam का पेपर नहीं हुआ, 2021 का पेपर नहीं हुआ है, तो 2020 तक की चीजें आपको मिलेंगी। मतलब इस पे 33 साल का कवरेज आपको मिलने वाला है, 33 साल का GATE exam का पेपर आपको मिलने वाला है विद द एक एक क्वेश्चन में आपको हो सकता है मल्टीपल सॉल्यूशन मिले, कई क्वेश्चन में आपको मल्टीपल सॉल्यूशन देखने को मिलेगा, जो कि आप अगर कोई स्टूडेंट पहले से GATE का प्रिपरेशन कर रहा होगा या उनके सीनियर होंगे तो उनके पास ना और भी अदर पब्लिकेशन के किताब होंगे तो वो कंपेयर कर सकते हैं इजीली। जो जिनके पास ये सोर्सेज नहीं है कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। मैं बता रहा हूं कि हमारे बुक में जो एबिलिटी है वो किसी के दूसरे बुक में नहीं है, अभी टिल now market में नहीं है। That's why मैं इसको रिकमेंड कर रहा हूं, ठीक है ना। सो, आपको multi method approach for a single problem to develop crystal clear concepts, ये मल्टी मेथड जरूरी हो जाता है। जब एक क्वेश्चन को आप मल्टी मेथड से देखते हैं ना तो आपको क्लैरिटी मिलती है कि भाई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए ना मुझे इजी शॉर्टकट कुछ चीजें मुझे जरूर देखनी चाहिए ताकि एग्जाम में मैं बाकी लोगों से आगे निकल जाऊं, है ना। तीन घंटे का एग्जाम है, वी नो दैट. सो उस पर बाकी लोगों से आगे जाने के लिए ना ये चीजें अपने को करनी रहेगी, ठीक। उसके अलावा और क्या है इस बुक में, अगर मैं बोलूं तो video solution for conspicuous questions to enhance problem solving skills. मतलब आपका कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो डिफिकल्ट टाइप के हैं, कुछ टिपिकल क्वेश्चंस हैं, उस पे आपको एक बार कोड हम दे रखे हैं, एक क्यूआर स्कैनर है, है ना, क्यूआर स्कैन रहेगा वहां पे, आप जाके सॉल्यूशन में उस क्यूआर को स्कैन करेंगे तो डायरेक्ट आपको वीडियो लिंक मिल जाएगा जहां पे उसका सॉल्यूशन, उस क्वेश्चन का सॉल्यूशन दे रखा है, ठीक। उसके अलावा ये बुक अगर आप करोगे, 33 साल के GATE के क्वेश्चंस करोगे ना, तो आपके लिए ये चाहे इंजीनियरिंग सर्विस के लिए आप प्रिपेयर करो, कोई भी पीएससी जिसका इंडिविजुअल एग्जाम होता है, इसरो, डीआरडीओ, ये सब में हेल्पफुल रहने वाला है। क्योंकि आपको क्या होगा कि आपने कॉन्सेप्ट पूरा पढ़ लिया, साथ के साथ आप जब 33 साल के क्वेश्चंस लगा लिया ना तो आपके दिमाग में चलना शुरू हो गया कि हाँ भाई इस तरीके के भी क्वेश्चंस हो सकते हैं, इस तरीके के भी क्वेश्चंस हो सकते हैं। सो ऑलमोस्ट जितने अप्रोच हो सकते हैं वो सारे पॉसिबिलिटी आपको देखने को मिलेगा। साथ के साथ क्या है कि आपके किताब में ना इसमें इसमें जो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बुक है उस पर आपका विद द सॉल्यूशन कुछ कुछ जगह जहां पे रिक्वायर्ड है वहां की पॉइंट भी मेंशन किए हुए हैं। सो की पॉइंट ये हेल्प करेगा आपको शॉर्ट नोट्स बनाने में। इसके अलावा ना आप एक हैंडबुक भी रख सकते हैं, मैकेनिकल का हैंडबुक है हमारे पास, है ना, वो रख सकते हैं, उसको मैं रिकमेंड करूंगा जो स्टूडेंट चाहता है कि नहीं सर एक साथ मैं सॉल्यूशन जो मेरे जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उसके फॉर्मूले से एक साथ चाहिए, सो आपको हैंडबुक भी परचेस कर लेना चाहिए, हैंडबुक आपके पास होना चाहिए। अगर नहीं है तो आपको शॉर्ट नोट्स बनाना चाहिए। मेरे हिसाब से तो आपको हैंडबुक भी रखना चाहिए और शॉर्ट नोट्स भी बनाना चाहिए, क्योंकि आप बहुत पहले ही प्रिपरेशन शुरू कर रहे हो, तो ये दोनों चीजें आपके पास होनी चाहिए। Yes, short notes is must dear, short notes is must अगर आपको एग्जाम निकालना है तो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मैं बोलूं मैकेनिकल इंजीनियरिंग का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो दो वॉल्यूम में अवेलेबल है, volume 1 and volume 2। So this is the for the 2021, 2021 का एग्जाम जैसे ही होगा तो हम ऐड करेंगे, तो आप लोगों को जो भी जरूरत रहेगा हम वो चीजें ऑलरेडी हर बार प्रोवाइड करते ही हैं, है ना, हमारे स्टूडेंट्स को, सो वो मिल जाएंगे। उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, आप GATE ACADEMY के साथ जुड़ रहे हो, GATE ACADEMY के प्रोडक्ट यूज कर रहे हो, सो उसके लिए हम हमेशा ये ध्यान रखते हैं कि एक स्टूडेंट, अ, को कितना, मतलब हम ये सोचते हैं ना भाई, हम स्टूडेंट थे, हम जब कहीं पे कुछ इन्वेस्ट करते थे, कुछ पैसा देते थे, तो क्या-क्या चीजें अपने को मिलनी चाहिए। सो ऑब्वियसली है ना, हम ये इन चीजों पे बहुत ध्यान देते हैं और आपको, अ, कुछ भी रिक्वायर्ड होने से वो सारी चीजें हम प्रोवाइड करते ही हैं, वो मिल जाएगा। 2021 का आपका तो अभी हम वीडियो सॉल्यूशन भी जैसे ही पेपर आएगा हम वीडियो सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करेंगे यूट्यूब में, वो आपको मिल जाएगा। सो ये वॉल्यूम 1 वॉल्यूम 2 दो आपके मैकेनिकल के इंजीनियरिंग के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, अ, बैंक है, है ना, इस पे आपका सॉल्यूशन विद द सॉल्यूशन चीजें हैं। दो वॉल्यूम में क्यों आया सर? क्योंकि बहुत मोटी किताब है, बहुत मोटी किताब है और इतने सारे मल्टीपल अप्रोच की पॉइंट्स हमको डालना था, तो एक किताब में वो बनाना आसान नहीं था, इसलिए इसके दो किताब है। मार-, मैं ये कह रहा हूं कि मार्केट में जो बाकी, अ, जो पब्लिकेशन के आपके, अ, सॉल्यूशन बुक दिखेंगे, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाला, वो आपका हमारे एक वॉल्यूम के बराबर ही रहेगा। हम तो दो वॉल्यूम में बनाए हैं, है ना, क्योंकि इसमें इतनी सारी चीजें हम बता रखे हैं, आपको मजा आ जाएगा, है ना। इस पे क्या होने वाला है साथ के साथ आप देखोगे, हाँ, अ, वो तो आपके पास ये होना चाहिए, प्रीवियस ईयर ये होना चाहिए, इस पे कलर पेजेस वगैरह मैं दिखाऊंगा उसका सैंपल किस तरीके से है, है ना। सो कलर पेजेस है, कलरफुल, आपको मजा आने वाला है, है ना। गेट, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर मैं बोलूं तो और कोई इंडिया में अवेलेबल नहीं है जो कलरफुल निकालता है, है ना। हम लोग निकालते हैं कलरफुल ताकि एक स्टूडेंट को ना वो फील आए, वो मजा आए। साथ के साथ QR scan code, this is the idea of GATE ACADEMY, ठीक। तो ये सारी चीज आपको मिलने वाली है। इसके अलावा दो किताब और होनी चाहिए आपके पास, that is your general aptitude and engineering mathematics. So ये दोनों किताब में और एक अच्छा ओवरऑल कवरेज मिलेगा। अगर मैं बोलूं एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग का स्टूडेंट है तो उसको ना पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना चाहिए जनरल एप्टीट्यूड का। आपको पता है जनरल एप्टीट्यूड और मैथ्स इस बार जैसे, अ, गेट, अ, जो है आईआईटी बॉम्बे कंडक्ट कर रही है और आईआईटी बॉम्बे ने साफ-साफ बोल दिया कि 28 मार्क्स का आने वाला है। सो ये अच्छा खासा कवरेज, अ, अच्छा खासा वेटेज कैरी करता है ना भाई।
28%। सो 28% के लिए अगर मैं कहूं कि आप जनरल एप्टीट्यूड पढ़ ली, पढ़ लिया और पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा लिए ना, तो ठीक है, गुड है, आप स्कोर कर सकते हो बहुत अच्छा से। सिमिलरली इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में, इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में हमने क्या किया है कि आपको सिविल इंजीनियरिंग का भी मिलेगा, इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन केमिकल का भी मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक्स का भी मिलेगा, electrical, I and mechanical, mechanical का तो आपको लगाना ही है, सबसे इजी मैथ्स होता है मैकेनिकल का। बाकी ब्रांचेस का भी आपके जो सिलेबस में है, जो पार्ट आपके सिलेबस में है, ऑलमोस्ट अगर मैं बोलूं तो ऑलमोस्ट सेम रहता है, कुछ कुछ पार्ट्स हमारे सिलेबस में नहीं है। हमारा मैथ्स इजी होता है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का मैथ्स इजी होता है। तो आप 13 मार्क्स का अगर मैथ्स आ रहा है तो 13 आउट ऑफ 13 स्कोर कर सकते हो, ये होना चाहिए आपके दिमाग में। और इस पे क्या है, ईएससी के प्रीज के भी क्वेश्चंस हैं, सो आपको एक ओवरऑल है ना मजा आने वाला है इसको बुक को पढ़ के। इसमें प्रीवियस ईयर आपको लगाना चाहिए वो टॉपिक्स के जो टॉपिक आपके सिलेबस में है, ठीक। सो इंजीनियरिंग मैथ्स के लिए आपके पास ये किताब होना चाहिए। इसके अलावा अगर मैं बोलूं सो देखिए ये आपका मैं एक सैंपल दे रखा हूं, कलरफुल, जैसे मैंने आपको बताया था कलरफुल पेजेस मिलेंगे, ठीक। ईयर वाइज आपके क्वेश्चंस देखने को मिलेगा, ठीक। एक चैप्टर, चैप्टर वाइज डिवाइड किए हैं और ईयर वाइज उस पे आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर मैं बोलूं, हम्म, ये, ये क्वेश्चन है ना आपका 2019 तक आप देख सकते हैं, है ना, आपको 2020 के भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। इस, इस चैप्टर में नहीं आया होगा, 2020 का तो नहीं है, जिस चैप्टर में आया है जहां पे है वहां पे आपको दिखेगा, ठीक। इस तरीके से आपका आंसर की पूरा बना हुआ है और उसके बाद हर एक क्वेश्चन का आपको सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। ऐसा सॉल्यूशन दे रखे हैं कि हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन दे दिए, सॉल्यूशन दे दिए, पूरा एक्सप्लेनेशन है और उसके साथ आपको दिख रहा है कि ये की पॉइंट्स भी आपको दिख रहा है, की पॉइंट्स दे रखे हैं, की पॉइंट्स दे रखे हैं, मल्टी मेथड दे रखे हैं, चाहे आप ऐसे समझो या ऐसे समझो। साथ के साथ आपको क्यूआर स्कैन करने के लिए ये क्यूआर स्कैनर भी प्रोवाइडेड है, ये क्यूआर स्कैनर भी प्रोवाइडेड है, बिल्कुल सर क्यूआर स्कैनर भी प्रोवाइडेड है। सो इस तरीके की चीजें आपको देखने को मिलेगी, ठीक, ठीक है सर। आगे बात करते हैं, ठीक है। सो, अ, हाँ आगे मतलब, अ, जस्ट मैं ये बोल रहा था कि इसके अलावा आपके पास हैंडबुक और होनी चाहिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाना ही है, लगाना ही है, है ना, उसको मिस मत करना। कम से कम अगर मैं बोलूं GATE exam से पहले अगर आप 3-4 बार रिवीजन कर ले रहे हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, 33 साल के क्वेश्चन आपके पास 3-4 बार अगर रिवीजन कर ले रहे हो तो आपको एक ओवरऑल बहुत अच्छा आइडिया मिल जाएगा। उसके बाद तो टेस्ट सीरीज ही लगाना है, ठीक। सो ठीक है डियर, सो ये चीजें आपके पास आपको मिलने वाली है, इस तरीके से आपको यूज करना है जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया, ठीक। So thank you so much, ये आप जो वीडियो देखे उसके लिए थैंक यू सो मच।